जितिया व्रत की कथा। नर्मदा नदी के पास एक कंचनवटी नाम का नगर था। वहां के राजा का नाम मलयकेतु था। उसी नर्मदा नदी के पश्चिम ओर बलुआहा नाम की मरुभूमि थी, जिसमें एक विशाल पेड़ था। उस पेड़ पर चील रहती थी और उसी पेड़ के नीचे एक सियारिन भी रहती थी। चील और सियारिन दोनों ही पक्की सहेलियां थीं। कुछ महिलाओं को जितिया का व्रत करते देख चील और सियारिन ने भी यह व्रत करने का संकल्प लिया। दोनों ही भगवान श्री जीमूतवाहन की पूजा और व्रत करने का प्रण ले लिया। जिस दिन दोनों को व्रत रखना था, ठीक उसी दिन शहर के एक बड़े व्यापारी की मृत्यु हो गई। उसका दाह संस्कार वही मरुस्थल पर हुआ। मुर्दा देख सियारिन को भूख लगने लगी और वह खुद को रोक नहीं पाई, जिसके कारण उसका व्रत टूट गया। परंतु चील ने खुद पर संयम बनाए रखा, पूरी श्रद्धा के साथ व्रत का पालन किया और अगले दिन व्रत का पारण भी किया। इसके बाद अगले दिन इसके बाद अगले जन्म में दोनों सहेलियों ने पुत्री के रूप में एक।
एक ब्राह्मण परिवार में जन्म लिया। उनके पिता का नाम भास्कर था। चील बड़ी बहन और सियारिन छोटी बहन बनी। बड़ी बहन का नाम शीलावती रखा गया और उसकी शादी बुद्धिसेन के साथ हो गई। छोटी बहन का नाम कर्पूरीवती रखा गया और उसकी शादी शहर के राजा मालकेतु से हुई और छोटी बहन बड़ी बहन कर्पूरीवती कंचनवटी नगर की रानी बन गई। जब भगवान जीमूतवाहन के आशीर्वाद से बड़ी बहन शीलावती को सात पुत्र पैदा हुए, लेकिन कर्पूरीवती के बच्चे जन्म लेते ही खत्म हो जाते। कुछ सालों बाद शीलावती के सातों पुत्र बड़े हो गए और राजा के दरबार में काम करने लगे। उन्हें देखकर कर्पूरीवती के मन में ईर्ष्या और जलन की भावना उत्पन्न हो गई। जब ईर्ष्या की भावना में कर्पूरीवती ने राजा से कहकर शीलावती के सातों बेटे के सर कटवा दिए। तब उन सातों सिरों के साथ बर्तन में डालकर ढक कर रख दिया और शीला के पास भिजवा दिया। यह सब देख भगवान जीमूतवाहन ने मिट्टी की सहायता से सातों भाइयों के सर बनाए और सभी सिरों को धड़ से जोड़ उन पर अमृत छिड़क दिया, जिसके कारण वे सातों भाई फिर से जिंदा हो गए और घर लौट आए। रानी ने जो कटे सर भिजवाए थे वह सब फूल बन गए। कर्पूरीवती समाचार पाने के लिए बहुत व्याकुल थी, लेकिन जब उसे इस बात का पता चला कि वह अपनी बड़ी बहन के घर आई और वहां पर सबको जिंदा देख आश्चर्य में पड़ गई और बेहोश हो गई। जब कर्पूरीवती होश में आई तो उन्होंने अपनी बड़ी बहन से यह सारी बातें बताई और अपनी गलती का पछतावा किया। भगवान जीमूतवाहन की कृपा से बड़ी बहन को पूर्व जन्म में सारी बातें याद आई और वह अपनी छोटी बहन को उसी पेड़ के नीचे जाकर पूर्व जन्म की सारी बातें सुनाई, जिसे सुनकर कर्पूरीवती फिर बेहोश हो गई और मर गई। जब राजा को इस बात की सूचना मिली तो उन्होंने उसी।
जगह पर पेड़ के नीचे कर्पूरी बत्ती का दाह।